हेलो, असलावलेकूम एवरीवान, वेलकम बैक टू माई चैनल, गुड लाइफ बाइ रफवत, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ, डेली का फेमस महपबत का शर्बत, तो चलिए इसे बनाने का तरीका देख लेते हैं, यह मैंने लिया है, हाफ लिटर मिल्क वन बाउल मैंने वाटरमेलन ले लिये है, इस तरह से चॉक्ट डाइस करके यह मैंने हाफ कप शुगर ले ली है, यह ले लिया है वनीला एसन्स, यह हमारा रू अफजा और यह मैंने सब्जा ले लिया है, जिसे मैंने पानी में सोक कर दिया है, तो चलिए अब इस शर्बत को बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमारा ये जो मिल्क है जो मैंने लिया है इसके अंदर थम शुगर डिजॉल्फ कर लेंगे यह हमारा नॉर्मल मिल्क है जो मैंने बॉल करके प्रिज में रख दिया था अब इसके अंदर शुगर डाल दिया है तो इसे थोड़ी देर के लिए डिजॉल्फ कर लेते हैं शुगर हमारी डिजॉल्फ हो गई है तो अब इसके अंदर मैं वान टी स्पून के जितना वानीला असेंस दाल दूंगी इसे काफी अच्छा फ्रेग्नेंस आ जाती है इसे भी मिला लेंगे मिल्क में और जो हमारा सब्जा जो हमने बिघा के रखा था इसे हम मिल्क में आड कर देंगे यह अच्छ से पानी में यह जो है इंगर्मियों में हमारी पोडी को बहुत अच्छी सी ठंदक पौचाता है तो आप इसे भी हम अच्छे से मिक्स करदेंगी अब इसके अंदर मैं हमारा फेवरेट रू अबजा डाल दूंगी यह मैंने वान टेबल स्पून डाला है इसमें एक और एक टेबल स्पून मिक्स कर देते हैं और अभी जो है हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है तो इसका एक बहुत ही अच्छा सा पिंग कलर आ जाएगा और इसका फ्लेवर भी मिल्क में जाते ही बड़ा अच्छा हो जाता है इस तरह से हम इसे मिक्स कर देंगे तो इसमें एक बहुत ही अच्छा सा पिंग कलर आ गया है अब इस तेच पे हम इसके अंदर जो हमारे वाटरमेलन से वो मिक्स कर देंगे और इसे एक मिक्स दे देंगे अब आप जो है हमारा शर्बत हो गया है रेडी तो हम इसके अंदर आइस दाल के फ्रिज में रख देंगे और आपको जब भी इसे पीना हो तो इत्दम थंडा रिफ्रेशिंग निकालके पी सकते है तो यह देखिए मेरा महबबत का शर्बत हो गया है रेडी इसे आप फ्रिज में चिल करके थंडा मजे ले लेके पीछिएगा यह इन गर्मियों में काफी रिफ्रेशिंग रहेगा आपको आज की मेरी यह महबबत के शर्बत की रेसिपी अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए आज के लिए इतना ही अलाहाफिस थैंक यू झाल झाल झाल